दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आप लोगों का हमारे चैनल Civil tech में। आज हम लोग BMC SUBJECT के most important MCQ question part 3 पढ़ने जा रहे हैं। तो आइए स्टार्ट करते हैं। 101 नंबर क्वेश्चन दिया है, कह रहा है the radial split which are wider on the outside of the log and narrow toward the pitch are known as. अच्छा क्वेश्चन है, कह रहा है the radial split which are wider on the outside of the long and narrow toward the pith are known as, क्या कहलाता है? करेक्ट आंसर हो जाएगा स्टॉट से कहलाता है। सी वाला आंसर यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन दिया है, कह रहा है द एंगुलर स्टेप्स, क्या कह रहा है? The angular steps used for the changing direction of the stairs are called कहलाता है। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा विंडर्स कहलाता है। सी वाला आंसर यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन दिया है, कह रहा है the concrete slump recommended for the column, column के लिए जो रिकमेंडेड कंक्रीट स्लम्प होता है कितना होता है? तो करेक्ट आंसर हो जाएगा 75 mm से लेकर 125 mm होता है, यानी 75 से 125 mm होता है। सी वाला आंसर करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन दिया, कह रहा है the minimum width of the stair, कह रहा है the minimum width of the stair in the residential building is कितना होता है? तो करेक्ट आंसर सी वाला हो जाएगा 85 सेंटीमीटर रखा जाता है। सी वाला आंसर करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन दिया, कह रहा है the function of the king post, king post का जो फंक्शन होता है, कार्य होता है in a king post truss, roof truss में, कह रहा है किंग पोस्ट रूफ ट्रस में जो किंग पोस्ट का कार्य होता है क्या होता है? करेक्ट आंसर डी वाला हो जाएगा, to prevent the tie beam, tie beam को रोकना होता है किसके लिए? From the sagging at its centre, इसके सेंटर पर सैगिंग को मतलब होने से रोकना होता है। किसमें, किसका काम होता है ये? किंग पोस्ट का काम होता है। अगला क्वेश्चन दिया, कह रहा है the dimensions of a half queen closure, half queen closure का जो डायमेंशन होता है वो कितना होता है? तो करेक्ट आंसर सी वाला हो जाएगा, 9 centimetre into 4.5 centimetre into 9 centimetre होता है। सी वाला आंसर यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन दिया, कह रहा था फॉर द प्लास्टरिंग, क्या दिया है? For the plastering exposed brick wall cement sand mortar should be, cement sand mortar कितना होता है? तो ये प्लास्टरिंग के लिए पूछा तो करेक्ट आंसर आपका सी वाला हो जाएगा, एक अनुपात चार का होता है। सी वाला आंसर यहाँ पे करेक्ट हो जाता है। अगला क्वेश्चन दिया, कह रहा कि द स्टोन ब्लॉक्स, क्या दिया है? The stone blocks approximately triangular in the shape used used at the steps are known as कहलाता है, क्या कहलाता है? करेक्ट आंसर हो जाएगा स्पेंड्रिल स्टेप्स कहलाता है। क्या कहलाता है? स्पेंड्रिल स्टेप्स कहलाता है। सी वाला आंसर यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन दिया है as compare to English bond, English bond की तुलना में जो डबल फ्लेमिश बॉन्ड होता है वो क्या होता है? करेक्ट आंसर हो जाएगा बी वाला, मोर कंपैक्ट होता है। कह रहा है कि इंग्लिश बॉन्ड की तुलना में जो डबल फ्लेमिश बॉन्ड होता है वो क्या होता है? मोर कंपैक्ट होता है। बी वाला आंसर करेक्ट हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन दिया कह रहा है pick up the correct statement from the following, कौन सा स्टेटमेंट इसमें सही है ये बताना है। पहला दिया cost of the square room, square room is less, कह रहा है कि जो स्क्वायर रूम होते हैं उनकी जो कास्ट होती है वो कम होती है। और बी आपका दिया expenditure on the foundation and roof for the double storey building is nearly half of that for the ground storage building. C आपका दिया cost of the construction of a house may be minimised by the restricting the high height floors, यानी फ्लोर की हाइट को कम कर दिया जाता है, रिस्ट्रिक्ट कर दिया जाता है, तो जो कॉस्ट ऑफ कंस्ट्रक्शन होती है वो मिनिमाइज हो जाती है। तो ऑल ऑफ दिस, तो सभी आंसर आपका सही है, डी वाला आंसर यहाँ पे सही हो जाता है। अगला क्वेश्चन दिया है, कह रहा है कि in the method of tube boring of soil investigation following is essential. अच्छा क्वेश्चन है, कह रहा है in the method of the tube boring of soil investigation following is essential. पहला दिया है the tube, a tube of about 2 metre length and 20 centimetre diameter with a cutting edge. B आपका दिया है ए फ्लो, ए फ्लॉप वाल्व, क्या दिया है, a flap valve at the bottom of the tube is provided to extract the soil sample. C आपका दिया the tube is raised and lowered by 4 thick rope moving over a pulley suspended on a tripod stand. और डी आपका दिया ऑल ऑफ the above, तो करेक्ट आंसर डी वाला सही हो जाएगा यहाँ पर। अगला क्वेश्चन दिया है, कह रहा है स्लेट, स्लेट क्या होता है, तो slate is a metamorphic rock होती है। स्लेट क्या होती है, मेटामॉर्फिक रॉक होती है। स्लेट का जो आपका इग्नियस रॉक होती है वो क्या होती है, सेल होती है, यानी सेल से जो है स्ले आपका स्लेट बनता है और स्लेट क्या होता है, मेटामॉर्फिक रॉक होती है। अगला क्वेश्चन दिया है minimum depth of the foundation in clay soil. Clay soil की जो मिनिमम डेप्थ ऑफ फाउंडेशन होती है वो कितनी होती है, करेक्ट आंसर हो जाएगा पॉइंट नाइन मीटर। कितना होता है, पॉइंट नाइन मीटर जो है होता है। अगला क्वेश्चन दिया कह रहा है कि in the case of Raymond pile, Raymond pile के केस में क्या होता है, जो लेंथ होती है वो वेरी करती है सिक्स मीटर से ट्वेल्व मीटर के बीच में। और बी आपका दिया diameter of the top of the pile, top of the pile की जो डायमीटर होती है वो वेरी करती है फोर्टी सेंटीमीटर, फोर्टी सेंटीमीटर से सिक्सटी सेंटीमीटर के बीच में। अगला दिया है diameter of the pile at the bottom, bottom पर जो पाइल की डायमीटर होती है वो वेरी करती है, कितना वेरी करती है, ट्वेंटी सेंटीमीटर से ट्वेंटी एट सेंटीमीटर के बीच में। और डी वाला हो गया ऑल ऑफ the above, तो all of the above answer यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन दिया है, कह रहा है कि हेरिंग बोन, क्या दिया है, हेरिंग बोन बॉन्ड जो होता है हम यूज करते हैं, किसके लिए यूज करते हैं। पहला दिया wall having the thickness more than four bricks, यानी ऐसी वॉल जिसकी थिकनेस क्या होती है, मोर देन फोर ब्रिक्स की बनी होती है। आपका भी दिया है कि दिया architecture, architectural finish to the face work. और सी आपका दिया है आपका ऑर्नामेंटल पैनल होते हैं द ब्रिक फ्लोरिंग में। और डी दिया all of the above, correct answer D वाला सही हो जाएगा। अगला दिया है suitable spacing of the timber pile, timber pile की जो सुटेबल, सुटेबल स्पेसिंग होती है वो कितनी होती है, तो करेक्ट आंसर डी वाला हो जाएगा, नब्बे सेंटीमीटर रखी जाती है। मतलब ये हुआ टिम्बर पाइल की जो सुटेबल स्पेसिंग होती है वो कितना रखी जाती है, वो नब्बे सेंटीमीटर रखी जाती है।
अगला क्वेश्चन दिया है the disease of dry rot in the timber is caused by, तो क्या कारण होता है, लैक ऑफ वेंटिलेशन होता है, ये तो बताने की जरूरत नहीं है, बहुत आसान क्वेश्चन है, ये वाला सही है। अगला क्वेश्चन दिया है pick up the correct statement from the following, यानी इनमें से कौन सा सही स्टेटमेंट है ये बताना है। पहला दिया है जो लवर डोर होता है is generally provided in the bathroom, bathroom में प्रोवाइड कराते हैं, तो ये गलत बात है आपका। बी आपका दिया है कि फ्लश डोर जो होता है generally provided in the dining room में प्रोवाइड कराते हैं, तो ये भी गलत है आपका। सी आपका दिया है कि रिवॉल्विंग डोर जो होता है वो हम प्रोवाइड कराते हैं, जनरली प्रोवाइड कराते हैं कहाँ पर, सिनेमा हॉल में प्रोवाइड कराते हैं, तो आपका ये सी वाला हंड्रेड परसेंट सही है। और डी आपका दिया है कि स्लाइडिंग रूम जो होता है वो जनरली प्रोवाइड कर, स्लाइडिंग डोर जो होता है वो प्रोवाइड कराते हैं शो रूम में, तो ये भी गलत है आपका, यानी सी वाला सही है, बाकी सब आपके गलत हैं। अगला क्वेश्चन दिया कह रहा है मिनिमम डिस्टेंस बताना है between the centre of the bulb of diameter D U of a multi under reamed pile. Multi under reamed pile में कह रहा है जो डायमीटर है वो डी यू है, तो मिनिमम डिस्टेंस बतानी है between the centre of the bulb का, तो कितना हो जाएगा, करेक्ट आंसर सी वाला हो जाएगा, one point five into D U होता है। कितना होता है, one point five into D U होता है। अगला क्वेश्चन दिया कह रहा है द मो द स्टोन मशीनरी का दिया है, the stone masonry of the final finally dressed stone laid in the cement और लाइम। अच्छा क्वेश्चन है, कह रहा है कि the stone masonry of the finally dressed stone laid in the cement और लाइम is कहलाता है, क्या कहलाता है उसको, एसला मशीनरी कहते हैं। डी वाला आंसर यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन दिया कह रहा है वर्टिकल पोस्ट, क्या दिया है, vertical post placed at the top and bottom end of a flight supporting the hand rail are known as, क्या कहलाता है, तो करेक्ट आंसर आपका बी वाला हो जाएगा, नवल पोस्ट कहलाता है, बी वाला आंसर यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, कह रहा है कि pick up the incorrect statement from the following, कह रहा है इसमें से बताना है आपको कौन सा इनकरेक्ट स्टेटमेंट है। तो पहला ऑप्शन दिया है, दिया है कि function of the foundation is to disturb distribute दिया, कह रहा है function of the foundation is to be distribute the load of the super structure over a large bearing area. B आपका दिया है no timbering is required for the shallow trenches. C आपका दिया है shallow foundation can be constructed on the made up soil. D आपका दिया है black cotton soil is very good होता है फॉर द फाउंडेशन बेड, तो ये आपका डी वाला बिल्कुल गलत है आपका, जो ब्लैक कॉटन सॉइल होती है वो फाउंडेशन के लिए अच्छी नहीं होती है, डी वाला यहाँ पर आंसर सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन दिया है, कह रहा है for the construction of the fly over in a sandy soil, sandy soil में जो है फ्लाई ओवर के कंस्ट्रक्शन के लिए टाइप ऑफ फाउंडेशन प्रोवाइडेड, जो हम टाइप ऑफ फाउंडेशन प्रोवाइड कराते हैं कौन सा होता है, पायर फाउंडेशन होता है। क्या होता है, पायर फाउंडेशन आर करेक्ट हो जाएगा, डी वाला यहाँ पर आंसर सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन दिया है for the rectangular foundation of width भी दिया है eccentricity of the load should not exceed, कह रहा है कि अगर कोई फाउंडेशन है जो कि रेक्टेंगुलर है और जिसकी विड्थ भी दिया हो, तो कह रहा है कि जो एसेंट्रिसिटी ऑफ द लोड होता है शुड नॉट एक्सीड, अधिक नहीं होना चाहिए, किससे अधिक नहीं होना चाहिए, तो बी बाई सिक्स से, यानी बी बाई सिक्स से अधिक नहीं होना चाहिए। डी वाला आंसर यहाँ पर करेक्ट हो जाता है।
अगला क्वेश्चन देखते हैं, कह रहा है कि the type of the pile, pile के प्रकार बताने हैं, which is driven at an inclination to resist incline force is known as, कहलाता है, क्या कहलाता है, बैटर पाइल कहलाता है। अच्छा क्वेश्चन है, कह रहा है the type of the pile, pile का वह प्रकार बताइए which is driven at an inclination to resist incline force is known as, कहलाता है क्या, बैटर पाइल कहलाता है। सी वाला आंसर यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन दिया, कह रहा है maximum bearing capacity of the soil, क्या कह रहा है, maximum bearing capacity of the soil is that of, क्या होता है, तो करेक्ट आंसर हो जाएगा डी वाला, हार्ड रॉक होती है। क्या होती है, हार्ड रॉक होती है। डी वाला आंसर यहाँ पर करेक्ट हो जाता है। अगला क्वेश्चन दिया, कह रहा है कि pick up the correct statement from the following, कह रहा है कि इसमें से कौन सा स्टेटमेंट सही है ये आपको बताना है। पहला दिया है कि cavity of a cavity wall should started near the ground level, तो ये आपका सही है। दूसरा दिया है cavity of a cavity wall should terminate near its level of the sloping roof, और सी आपका दिया है कि cavity of a cavity wall should terminate near the coping of the flat roof with the parapet wall, और डी दिया है ऑल ऑफ the above, तो डी वाला आंसर यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन दिया, कह रहा है the thickness of the reinforced brick part partition wall, कह रहा है कि रेनफोर्स्ड ब्रिक पार्टीशन वॉल की जो थिकनेस होती है ये जनरली केप्ट रखी जाती है, कितने रखी जाती है, तो बी वाला आंसर करेक्ट हो जाएगा, दस सेंटीमीटर रखी जाती है। अगला क्वेश्चन दिया, कह रहा है द टर्म स्ट्रिंग, क्या दिया, the term string is use for, कह रहा है कि जो स्ट्रिंग होता है ये टर्म है, इसका हम यूज कहाँ करते हैं, तो करेक्ट आंसर सी वाला हो जाएगा, string is use for a sloping member, एक स्लोपिंग मेंबर होता है which support the steps of a stair, मतलब कह रहा है जो स्ट्रिंग होती है ये एक प्रकार का स्लोपिंग मेंबर होता है जो जो कि सपोर्ट करता है, किसको सपोर्ट करता है, स्टेप्स इन ए स्टेयर, किसी भी स्टेयर में स्टेप्स को सपोर्ट करता है, ठीक है, तो सी वाला आंसर यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन दिया है the 19 centimetre into 9 centimetre side of a brick as seen in the wall face is generally known as, कह रहा है कि नाइनटीन इंटू नाइन सेंटीमीटर का जो साइड का फेस है किसका, ब्रिक का, कह रहा है ये दिख रहा है, तो ये कौन सा मतलब जो है स्ट्रक्चर होगा, तो करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका स्ट्रेचर होगा। क्या होगा, ये स्ट्रेचर की संरचना होगी। अगला क्वेश्चन दिया, कह रहा है क्या कि द स्टील पाइल, कह रहा है the steel pile which is generally sunk in the soft clay और loose sand of the low bearing capacity is, कह रहा है कि स्टील पाइल की मतलब वह प्रकार बताना है आपको, which is generally जो हम प्रोवाइड कराते हैं sunk in the soft clay में और लूज सैंड में ऑफ लो बियरिंग कैपेसिटी, इसकी बियरिंग कैपेसिटी क्या होती है, लो होती है, तो उसे क्या कहते हैं, उसको स्क्रू पाइल कहते हैं। इससे पहले वाले वीडियो में हम लोग ये पढ़ चुके हैं क्वेश्चन, तो सी वाला आंसर यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन दिया, कह रहा है pick up the correct statement about the silt soil from the following, कह रहा है कि सिल्ट सॉइल के लिए बताना है कि इसमें से कौन सा स्टेटमेंट सही है। पहला दिया है, ए नंबर में दिया है कि सिल्ट सॉइल जो होती है उसके पार्टिकल साइज कितने होते हैं, point zero two M M से लेकर point zero six M M के बीच में होता है, तो पहला आपका बिल्कुल सही है। दूसरा दिया है कि इनऑर्गेनिक Inorganic fine grain silt soil possess no plasticity, मतलब क्या है कि सिल्ट में कोई प्लास्टिसिटी नॉर्मल नहीं होती है, तो ये भी सही है आपका। अगला क्वेश्चन दिया कह रहा है कि the least plastic, the least plastic type normally consist of more or less equidimension, equidimensional grain of the quartz, तो ये भी सही है आपका। डी दिया ऑल ऑफ the above, तो यानी डी वाला आंसर यहाँ पे करेक्ट हो जाता है। अगला क्वेश्चन दिया है, कह रहा है the type of the flooring, क्या दिया type of the flooring, flooring का वह प्रकार बताना है जो सुटेबल होता है for the use in the church, church में यूज करते हैं, थिएटर में यूज करते हैं, पब्लिक लाइब्रेरी में यूज करते हैं, and other place where the noise less, जहाँ पर नॉइज लेस करना हो फ्लोर कवरिंग के लिए इज डिजायर, डिजायर्ड होता है, तो उस फ्लोरिंग को क्या कहते हैं, तो करेक्ट आंसर हो जाएगा पहला वाला कॉर्क फ्लोरिंग कहते हैं उसे, क्या कहते हैं, कॉर्क फ्लोरिंग कहते हैं, ए वाला आंसर यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन दिया है, कह रहा है the angle between the skew back of a flat arch and the horizontal is kept approximately equal to कितना होता है, करेक्ट आंसर हो जाएगा सिक्सटी डिग्री, कितना होता है, सिक्सटी डिग्री होता है, साठ डिग्री होता है। कह रहा है angle between the skew back, skew back of a flat arch and horizontal is kept approximately equal होता है, कितना होता है, तो आपका सिक्सटी डिग्री होता है। सी वाला आंसर यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन दिया कि pick up the correct statement from the following, कह रहा है कि इसमें से कौन सा स्टेटमेंट सही है ये बताना है आपको। पहला दिया कि सैंड इज यूज्ड, सैंड जो होता है इन द सैंड पाइल में इज वेल कंपैक्टेड होता है, तो सही है आपका। दूसरा दिया है sand is kept moist at the time of placing and tempering, तो ये भी सही है आपका। नहीं, टाइम प्लेसिंग और टेम्पिंग के समय में जो होता है क्या होता है आपका, सैंड जो होता है वो मॉइस्ट होती है, तो भी सही है आपका। सी दिया है आपका कि सैंड पाइल जो होती है आर जनरली यूज की जाती है under column load, under column load के लिए यूज करते हैं, तो ये भी सही है। ऑल ऑफ these यानी डी वाला आंसर यहाँ पे करेक्ट हो जाता है। अगला क्वेश्चन दिया pick up the correct statement from the following. पहला दिया है एक कंबाइंड फ्लोटिंग, क्या दिया है, combined footing is so proportional, क्या होता है, सो प्रपोजनल होता है that centre of gravity of supporting area coincide with the centre of gravity of two column loads. B आपका दिया कंबाइंड फुटिंग में भी आइदर रेक्टेंगुलर होता है और ट्रेपोजाइडल इन द शेप होता है। सी दिया ट्रेपोजाइडल शेप्ड फुटिंग जो होती है may be provided under any loading, और डी दिया ऑल ऑफ the above, तो डी वाला आंसर यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन दिया कह रहा है कि minimum width of the landing should be, क्या कह रहा है, minimum width of the landing should be क्या हो जाएगा, इक्वल होता है width of the stair, width of the stair की क्या होता है, इक्वल होता है, ए वाला आंसर यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन दिया कि for a wall carrying heavy load on, on the low bearing capacity wall, कह रहा है कि लो बेरिंग कैपेसिटी सॉइल के लिए ये कोई कह रहा है for a wall carrying low heavy load, कह रहा है कि एक वॉल है जिसमें क्या हो रहा है कि हैवी लोड वहन कर रही है, जिसकी, जिसकी सॉइल क्या है वो लो बेरिंग कैपेसिटी है उसमें, तो कह रहा है क्या कि lean concrete bed is provided, वहाँ पर हम क्या करते हैं लीन कंक्रीट बेड प्रोवाइड कराते हैं, और दूसरा आपका दिया कि thick concrete bed is provided, और सी दिया reinforce concrete bed is provided. तो करेक्ट आंसर हो जाएगा बोथ ए एंड सी। क्या हो जाएगा? बोथ ए एंड सी, यानी पहला और तीसरा आपका सही है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, कह रहा है कि वाइल इन्वेस्टिगेशन, क्या दिया है, while investigating the site a thick layer of fairly firm clay over a deep layer of the soft layer soft clay is encountered in the in such a situation the following type of foundation is useful. कह रहा है क्या, कह रहा है कि जब आप इन्वेस्टिगेट करने जाते हैं किसी साइट पर तो thick layer of the fairly firm clay clay की जो होती है वो over a deep layer of soft clay is encountered. तो कह रहा है कि ऐसी कंडीशन में आप कौन सी फाउंडेशन यूज़ करना, करना चाहेंगे, ठीक है। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, राफ्ट फाउंडेशन, बी वाला हमारा आंसर यहाँ पे सही हो जाता है। अगला क्वेश्चन दिया था type of the arch, arch का वह प्रकार बताना है जो कि हम यूज करते हैं for the high class building के लिए, where appearance is of prime importance, जहाँ पर क्या होता है अपीयरेंस जो होता है वो प्राइम इंपॉर्टेंस रखता है, तो is known as, तो उसको क्या कहते हैं, करेक्ट आंसर हो जाएगा एसलर आर्च। क्या कहते हैं उसको, एसलर आर्च कहते हैं। ए वाला आंसर यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। अगला दिया है mansard roof, mansard roof is the roof which slope, कह रहा है कि जो मैंसर्ड रूफ होता है उसको मैंसर्ड रूफ ऐसा रूफ होता है जिसमें स्लोप क्या होता है, तो four direction with break in the slope on each side. कह रहा है कि मतलब सीधी सी बात यह है कि मैंसर्ड रूफ जो ऐसा रूफ होता है जिसमें स्लोप क्या होते हैं, चारों डायरेक्शन में दिए होते हैं, तो डी वाला आंसर यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन दिया है if psi is the angle of repose of soil of weight कितना दिया है, W K G per metre cube हो, और हॉरिजॉन्टल प्रेशर पी दिया है at the depth of H metre per per metre length of wall के लिए, तो फार्मूला पूछ रहा है क्या होगा, तो फार्मूला आपका हो जाएगा ए वाला सही हो जाएगा डब्ल्यू इंटू एच कोष्टक में one minus sine phi upon one plus sine phi, यानी पहला वाला यहाँ पर सही हो जाएगा, ठीक है, पहला वाला आंसर यहाँ पर सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, कह रहा है कि pick up the correct specification of one room quarter generally adopted from the following. अच्छा क्वेश्चन है, कह रहा है कि pick up the correct specification of one roof quarters generally adopted from the following. पहला दिया है six quarter in a row, एक रो में सिक्स क्वार्टर होना चाहिए। बी दिया the size of the room is कितना होता है, three point five metre into three metre और four point two metre into two point five metre होता है। सी दिया है द फ्रंट बरामदा जो होता है is kept two metre wide, दो मीटर वाइड रखा जाता है। डी दिया all of the above, D वाला आंसर यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन दिया कह रहा था piece of the brick cut along the centre of width is such a way that its length is equal to the that of the full brick is called कहलाता है क्वीन क्लोजर कहलाता है। फिर से क्वेश्चन देखिए, कह रहा था piece of the brick, brick का वह पीस बताइए जो कट कटा होता है along the centre of the width, width के सेंटर से in such at that of the its length, इसके लेंथ में is equal to the फुल ब्रिक, फुल ब्रिक के लेंथ, लेंथ का आधा होता है मतलब, तो क्या कहलाता है वो, उसको क्वीन क्लोजर कहते हैं। बी वाला आंसर यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन दिया कह रहा है कि the number of the vertical joint, vertical joint के नंबर बताने हैं इन स्ट्रेचर कोर्स में इस एक्स टाइम्स, एक्स टाइम है number of joint in the header course. अच्छा क्वेश्चन है, कह रहा है number of vertical joint in stretcher course, stretcher course में जो वर्टिकल ज्वाइंट के नंबर हैं वो एक्स हैं, एक्स गुना है किसके, number of joint in the header course. कह रहा है कि एक्स की वैल्यू बतानी है, तो करेक्ट आंसर हो जाएगा वन बाई टू, यानी वन बाई टू, यानी ए वाला आंसर आपका करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन दिया है, कह रहा है the process of keeping concrete moist for a certain period after its finishing is known as, क्या कहलाता है, बी वाला आंसर करेक्ट हो जाएगा, क्यूरिंग ऑफ द कंक्रीट। क्या होता है, क्यूरिंग ऑफ कंक्रीट, यानी क्यूरिंग ऑफ कंक्रीट की परिभाषा ही दिया है, डेफिनेशन दिया गया है कि process of keeping concrete moist, concrete की जो मॉइस्ट होती है उसको बनाए रखने के लिए ए सर्टेन पीरियड, एक सर्टेन समय तक जो है आफ्टर इट्स फिनिशिंग, इसके फिनिशिंग के बाद एक सर्टेन समय तक कंक्रीट की जो मॉइस्ट होती है उसको बनाए रखना के जो बनाए रखने का जो प्रोसेस होता है क्या कहलाता है वो, उसको क्यूरिंग ऑफ कंक्रीट कहते हैं। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं, कह रहा है कि द इनर सेक्शन, क्या दिया है, the inner section of a cavity wall is generally known as, कह रहा है कि जो केविटी वाल के इनर सेक्शन होता है वो जनरली नोन एज जाना जाता है, किस नाम जानते हैं उसको, लीफ वॉल के नाम जानते हैं। बी वाला आंसर यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन दिया कि pick up the correct statement from the following. पहला दिया है ए नंबर कि sand consist of coarse particle of silica form due to the disintegration of the rock. B दिया the grain of sand, grain of sand are क्या होता है, not affected by the frost. C आपका दिया sand beds are permeable and do not allow water to rise up between the pores and due to capillary action. D दिया ऑल ऑफ the above, तो आंसर डी वाला यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन दिया है, कह रहा है the lintel are preferred to the arch because, कह रहा है लिंटर जो होता है वो आर्च की तुलना में ज़्यादा प्रेफर किया जाता है, क्यों किया जाता है। पहला दिया आपका कि arch require more head room to span the opening light door and window E T C. B दिया arch require strong abutment to the withstand arch thrust. C आपका दिया arch are difficult in the construction. D दिया ऑल ऑफ the above, तो डी वाला आंसर यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। लास्ट क्वेश्चन देखते हैं, कह रहा है cavity wall is generally provided for, कह रहा है जो केविटी वाल होती है वो जनरली हम प्रोवाइड कराते हैं, कहाँ प्रोवाइड कराते हैं, तो हेड इंसुलेशन के लिए प्रोवाइड कराते हैं, साउंडिंग इंसुलेशन के लिए प्रोवाइड कराते हैं, प्रिवेंशन ऑफ डैम्पनेस, डैम्पनेस के प्रिवेंशन के लिए प्रोवाइड कराते हैं। All of these, all of the above answer यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा, यानी 150 का डी वाला आंसर सही हो जाएगा। इस प्रकार से हम लोगों ने 50 क्वेश्चन पूरे कर लिए हैं। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद, पसंद आता है तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। थैंक यू, धन्यवाद।